नमस्कार दोस्तों, Poonam Ki Jhatpat Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को दलिया उपमा बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने डेढ़ कप दलिया को लिया है। मैंने एक छोटी चम्मच चना दाल को लिया है, एक छोटी चम्मच उड़द दाल और मैंने काला सरसों लिया है आधी छोटी चम्मच, और मैंने भुना हुआ बादाम लिया है वन थर्ड कप, नमक स्वादानुसार, और मैंने कुछ वेजिटेबल्स लिए हैं जिसमें प्याज, दो प्याज को मैंने इस तरीके से काट लिया है, तीन से चार हरी मिर्च, आधा कप हरा धनिया, दो गाजर, एक टमाटर और दो छोटे साइज़ का शिमला मिर्च और अदरक मैंने एक बड़ा चम्मच लिया है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें दलिया को भूनना है। मैंने एक बड़ा चम्मच तेल को डाला है और दलिया को लगभग ये देखिए मैंने दो से तीन मिनट भुना है और अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। और फिर से मैंने एक बड़ा चम्मच तेल को डाला है और इसमें मैंने चना दाल, उड़द दाल और सरसों को डाला है। ये देखिए ये अब चटकना शुरू हो चुका है और अब मैं इसमें अदरक को डाल दूँगी, हरी मिर्च को डाल दूँगी और इसे भी लगभग एक मिनट हमें भून लेना है। और अब मैं इसमें प्याज को डालूँगी। ये देखिए मैंने प्याज को डाल दिया है और गाजर, शिमला मिर्च, इन सभी सामग्रियों को डालने के बाद इसे दो से तीन मिनट हमें पकाना है। ये देखिए, और अब मैं इसमें नमक को डाल दूँगी और ये जो हमारा भुना हुआ बादाम है मैंने इसे भी डाल दिया है। और सबसे अंत में मैंने टमाटर को डाला है और टमाटर डालने के बाद मैं दलिया को डाल दूँगी। ये जो हमारा दलिया है उसे मैं डाल दूँगी और इसमें मैं साढ़े चार कप पानी को मिलाऊँगी। मैंने डेढ़ कप दलिया लिया था और इसमें मैंने साढ़े चार कप पानी को मिलाया है। इसमें पानी का अंदाज़ बहुत अच्छा रहना चाहिए, तभी हमारा उपमा जो है अच्छा बनेगा। ये देखिए दो मिनट हो चुका है। ये देखिए बिल्कुल अभी पका नहीं है।
और फिर से मैंने पाँच से छः मिनट पकाया है। ये देखिए, ये जो दलिया हमारा है लगभग बन चुका है। ये देखिए कितना खिला खिला हमारा ये उपमा बना है। अब मैं इसमें हरा धनिया को डाल दूँगी और इसे अच्छे तरीके से मिला लेना है। और मैंने गैस को बंद कर दिया है। ये देखिए, ये हमारा हेल्दी दलिया का उपमा बनकर बिल्कुल तैयार है। और अब मैं इसे डिश आउट करूँगी। ये देखिए, ये हमारा दलिए का उपमा बनकर बिल्कुल तैयार है। तो दोस्तों, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, इसे बनाएं, खाएं और हमें बताएं कि आपको ये कैसा लगा। यदि आपको अच्छा लगे तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching my video.